नमस्कार दोस्तों विल्कम टू माई चैनल पिहू स्क्रेटी बीटी मैं हूँ पिहू आप लोग के लिए आज लाई हूँ बहुत ही सिंपल तरीके से एक परी हुई ग्लास बोटल को थोड़ा सा डिकोडेट करने के बाद कितना यूनिक लुक दे सकते हो आप लोग घर पर ही बाद इसको ले लिया और इसके ऊपर ही थोड़ी सी डेकोड कर दिया अपना आइडिया लगा के तो चलिये देखते हैं इसको बनाने के लिए क्या क्या हमें यहां पे चाहिए वाइट कलर का मोती एक लेस और वाइट और यलो कलर का फ्लावार पहले यह लेस को मिज़र कर लूँगी वो जो बटल का नीचे वाला पाध है वो आप पे मिस्जरमेंट करने के बाद इसको मैं कट कर लूँगी और यह पे मैं होट ग्लू लिया है आप लोग कोई भी ग्ल्यू ले सकते हो इसको बटल के उपर ऐसे सेट करना है लगाना है और उसके उपर जो हमने लेस अब इसको मैं अच्छे से fit कर दूंगी आप लोग कोई भी glue ले सकते हो और hot glue लिया है मैंने hot glue से ऐसे होता है कि अगर एक बार लगा दिया ना और बतलाब खराब नहीं होता है बहुत दिन तक टिक जाता है बहुत दिन से फिर हो जाता है आप लोग कोई बात नहीं है आप कोई भी पास हरे हाट गलू नहीं है आप कोई भी गलू जाशन ले सकतो फे भी क्रिल अच्छा option है और आप लोगों को लेश कोई भी material shop से मिल जाएगे बहुत ही असानी से, मैं ने इसको हाथ की मदद से और ग्लू की मदद से अच्छे से चिपका दिया, आप देखिए इसके बाद इसका जो उपरवला पार्ड है, same to same, ऐसे ही उपरवला पार्ड को भी मैं, बोटल का उपर वला हिस्से को भी मैं ऐसे, ग्लू और लेज की मदद चिपका दूँगी, मेजर्मेंट कर लिया है, मैंने, ब्लू और ऐसे मैंने चिपका दिया है, यह दीखें, बस अच्छे से चिपक जाना चाहिए, और देखें कितना अच्छा लुक आता है, आप लोग ऐसे तो बहुत सारे बोटल होगी है आप लोगों के पास, अब लोग अ अब देखें, इतने में ही कितना खूब सरद लग रहा है, उपर नीचे लेस लगा दिया और इसमें कितना खूब सरद लग रहा है, बीच में मैं यहाप होट ग्लू लगाऊंगी, और मैंने यह यलो वाला फ्लावा लिया है, उस यलो वाला फ्लावर को अच्छे से बीच म में फिर से white color का जो छोटव छोटा फ्लावर लिया है ना artificial flower यह सब artificial flower उपर और नीचे में अच्छे से चिपका दूँगे okay यह उपर चिपका दिया अब नीचे जो छोटा वाला flower है उसको में यहां पर चिपका दूँगे बस चिपका दिया, अब चिपकाने के बाद यहां पर भी अच्छे लग रहे हैं, और मैं इसको थोड़ी से इन्हेंस करने के लिए इसके उपर फेबी क्रिल जो ग्लू है, उसके मदर से, उसको पहले में बटल के उपर ऐसे लगाऊंगी, और उसके उपर लगाने के बाद, ज यहाँ पर उपर चिपका दूंगी तो घर पे अगर बहुत ही कम टाइम में पाच मिनित या दस मिन में इसको बनाया है तो आप लोग जरूर ट्राइ करना है और ट्राइ करने के बाद मुझे जरूर बताना बताना जरूर तो यहाँ पर मैंने लगा दिया और हाथ की मज़से सिधा कर दूंगी और इसकी बाद नीचे एकदम बटल का नीचे का जो साइट है वहाँ पर भी मैं सेम ऐसे ग्लू लगाऊंगी और ग्लू लगाने के बाद कटा हुआ मोती यहाँ पर सेट कर दूंगी बस हमारा डियाई वेल डियाई वाई या ग्लास बटल डेकॉरेट है डेकॉरेट हो गया है और इतना प्यारा लग रहा है सूखने के बाद आप लोगों को दिखाती हूँ बस यह सूख गया और देखिए इसका लोग कितना अच्छा लग रही है आप लोग ऐसे भी रख सकते हो रूम के अंदर यहाँ पर नहीं चाहो तो इसके अंदर जो बॉ पानी में विगाने के बाद बदा बाद ब्रा हो जाता है ओवला वाल्स मेने थुई वहां मेरी पास ती ओही डाल दिया आप लोग यूज कर भी सकते हो नहीं भी और इसके उपर आप फ्लावर भी रख सकतो आप लिए बहुत ही क्यूट सा प्यारा सा यह शोपीज बन गया कोई भी जब भी कोई भी वीडियो डालो आप लोगों तक पहुच जाए यह फिर मिलतों आरे एक वीडियो के सब तब तक के लिए बाई बाई टेक क्यार्स